बलौदाबाजार जिले में सिमगा थाना क्षेत्र के चंदेरी गांव में एक शख्स ने अपने साथियों के साथ मिलकर अपनी पत्नी के प्रेमी के घर में घुसकर लकड़ी के बत्ता, डंडा आदि से मारकर दो लोगों को गंभीर रूप से घायल कर दिया और एक आदमी की हत्या भी कर डाली। सिमगा पुलिस ने इस केस में छह लोगों को गिरफ्तार किया है। मृतक जल संसाधन विभाग पथरिया जिला मुंगेली में काम करता था। आरोपी ने पूछताछ के दौरान बताया कि मृतक का उसकी पत्नी के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसी कारण आवेश में आकर उसने कुछ लोगों के साथ रविवार 2 जून की रात उस पर हमला कर दिया था।